हेलो दोस्तों, तो स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Mind Sharpers में। दोस्तों, आप लोगों से एक बात पूछना चाहता हूँ, आप लोगों ने Indian Railway में अक्सर सफ़र किया होगा और आज करते भी आए होंगे या बहुत लोग कर भी रहे होंगे अभी भी। हालांकि आप लोगों को एक बात मैं पूछना चाहूँगा तो उसका सिंपल सा जवाब आप लोगों ने भी सुना होगा, क्योंकि हम लोग क्या होते हैं कि अपने आसपास जो बातें सुनते हैं उसी को आगे हम लोग कंटिन्यू करते हैं और जैसा हमने कुछ बातें सुन लेती हैं वैसे ही हमारे वो माइंड में बैठ जाती है। अब आप लोगों को लग रहा होगा कौन सी ऐसी बात है, तो दोस्तों सिंपल सी बात आप लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आप लोगों ने भी बहुत से लोगों के मुंह से सुना होगा कि मैं रेल से यहाँ गया था, मैं रेल से वहाँ गया था, आज मैं रेल से जाऊँगा या रेल आ रही है, तो ऐसा बहुत से लोगों से मुंह से आपने सुना होगा। आप लोगों ने कभी रेल का गौर किया? अब बहुत से मेरे भाई बंधु सोच रहे होंगे रेल मतलब रेलगाड़ी, तो दोस्तों आप लोग बिल्कुल गलत है। यहाँ पर जो रेल आप लोग बोलते हैं रेल चली गई, रेल आ रही है, मैं रेल में गया था, तो आप लोग बिल्कुल गलत बोलते हो। जो हमारे रेल होती है उसका सिंपल मतलब होता है पटरी। जी हाँ दोस्तों, जो पटरी होती है उसको इंग्लिश में रेल बोला जाता है। और पटरी कभी कहीं जा नहीं सकती, पटरी कहीं से कभी आ नहीं सकती, पटरी कभी चल नहीं सकती, ना आप लोग पटरी पर बैठ के कहीं जा सकते हो। अगर आप लोग बैठकर किसी चीज़ में जाओगे तो जाओगे रेलगाड़ी में, यानी जो गाड़ी रेल पर चले उसे बोलते हैं रेलगाड़ी। तो आज से आप लोग किसी से अगर बोलेंगे तो आप लोग बोलेंगे मैं ट्रेन से कहीं गया था या रेलगाड़ी से गया था। रेल ना बोलें क्योंकि रेल हमारी पटरी को कहा जाता है। तो दोस्तों आप लोग का ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को और जानते हैं कुछ फैक्ट अपने Indian Railway के बारे में। तो दोस्तों कुछ बातें आप लोगों से पूछना चाहता हूं आपके Indian Railway से रिलेटेड। अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि पहली इंडियन रेल है वो कब स्टार्ट हुई, पहली Indian Railway कहाँ से कहाँ तक चली, उसकी लेंथ क्या थी, उसमें कितने पैसेंजर थे, तो ये सब बातें शायद बहुत से लोगों को ना पता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ चीज़ें आप लोग को लिखी हुई नजर आ रही होंगी, तो कुछ लोग इसमें से कुछ ना कुछ चीज़ें देख चुके होंगे, लेकिन आप लोगों को बता देना चाहता हूँ जो हमारा Indian Railway है उसका पहला प्रपोजल हमारा मद्रास में रखा गया था, जिसको आज आप लोग चेन्नई के नाम से जानते हो। तो मद्रास में पहला प्रपोजल Indian Railway का रखा गया था 1832 में, यानी 1832 में। उसके बाद फर्स्ट ट्रेन आने आने में इतना लंबा समय लग गया। जो हमारी पहली ट्रेन थी वो आपको स्टार्टर लिखा आ रहा होगा 16 अप्रैल 1853, यानी 16 अप्रैल 1853 में आपकी पहली Indian Railway की जो ट्रेन थी वो चली थी। और दोस्तों इसका जो रूट था, इसकी जो लंबाई थी वो थी 34 किलोमीटर, और जो हमारी चली थी आपके बोरी बंदर बॉम्बे से लेके ठाणे के बीच में। दोस्तों सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि जो हमारा 34 किलोमीटर का सफर था उसको तय करने के लिए हमारे 3 इंजन यूज हुए थे और मात्र 14 बोगियों को उसको खींच कर ले जाना था, जिसके अंदर आपके 400 यात्री थे। तो ये अपने आप में बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है। और आज आप लोग को दिख जाता है कि हमारे Indian Railway में मैक्सिमम एक ही लोकोमोटिव होता है, एक ही इंजन होता है जो इतनी सारी बोगियों को खींचकर ले जाता है।
दोस्तों, हमारी टोटल Indian Railway की ट्रैक लेंथ है वो आज की डेट यानी इकतीस दिसंबर 2021 तक जो नोटेड था वो टोटल लेंथ ये थी एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ ग्यारह किलोमीटर। ये अपडेटेड डाटा है इकतीस दिसंबर 2021 तक का भी रिसेंट डाटा है ये। इतना टोटल लेंथ आपकी Indian Railway ने कवर कर लिया ट्रैक लेंथ, जिसमें से आप लोग को इलेक्ट्रीफाइड दिख रहा होगा। तो जो हमारी Indian Railway जो इलेक्ट्रीफाइड हो चुकी है, यानी जो बिजली से चलती है, उसकी टोटल लेंथ है forty five thousand eight hundred eighty one kilometre, जो आपकी Indian Railway बिजली से चलने लगी है। मैक्सिमम जगह आपने भी अभी तक देखा होगा कि हमारी ज़्यादातर जो Indian Railway की ट्रेन है वो डीजल से ही चलती हैं आज भी। पहले के टाइम में जो सबसे पहली ट्रेन आपने सुना होगा कोयले की ट्रेन थी, जो कोयले का इंजन था। आज ज़्यादातर जो हमारे लोकोमोटिव्स है वो या तो डीजल पे चलते हैं या इलेक्ट्रीफाइड हो चुके हैं। दोस्तों, सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे Indian Railway का 35% जो लेंथ है, ट्रैक लेंथ है, वो नियरली 35% इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है, बाकी अभी इलेक्ट्रीफाइड नहीं हो पाया है। तो दोस्तों, I hope so आप लोग को ये सब बातें जान के अच्छा लगा होगा कि हमारे Indian Railway के बारे में ऐसी ऐसी बातें थी जो आप लोग को आज पहली बार पता चली होंगी। जिस भाई बंधु की बातें पहली बार पता चली होंगी तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना। तो दोस्तों, कमेंट करना आज की इस जानकारी से आपको क्या बेनिफिट हुआ और कौन सी जानकारी आप लोग को सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। इस नॉलेज को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। I hope ये नॉलेज आप लोग के लिए भी यूजफुल होगी। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आकर मेरी वीडियो देख रहे होंगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दिया करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को साथ में मिल जाए।